दोस्तों आज आप देख रहे हैं 2022 मॉडल बिल्कुल नई Yamaha MT-15 version 2 को। इस Bike में कुछ नई अपडेट हुई है 2022 में, जिनके बारे में आपको इस वीडियो में पूरी जानकारी देने वाला हूं। सबसे पहले हम अपडेट की बात करेंगे भाई इसमें नया क्या है। तो आप इस Bike को फ्रंट से देखेंगे तो इसमें अपसाइड डाउन फोर्क अब आपको मिलने लगे हैं, वो भी गोल्डन कलर के। आप यहाँ पर देख सकते हैं इन फोर्क को। पहले इसमें आपको टेलीस्कोपिक सस्पेंशन मिलता था, लेकिन अब आपको अपसाइड डाउन फोर्क मिलने लगा है और जिसकी वजह से इसकी हैंडल टी चेंज करनी पड़ी और ये उस ऊपर की प्लेट चेंज करनी पड़ी। तो फ्रंट से ये Bike आपको कैसी लगी दोस्तों कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। यहाँ पर मैं आपको बताना चाहूँगा फ्रंट डिजाइन में कोई भी बदलाव नहीं किया गया है, वही आपको प्रोजेक्टर हेडलैम्प और वही आपको एलईडी डीआरएल इसमें आपको मिल जाती हैं। साइड से मैं दिखाना चाहूँगा आपको इस Bike को, और आप देखेंगे कि साइड प्रोफाइल में इसमें कोई भी बदलाव नहीं हुआ, सिर्फ आपको नए कलर देखने को मिल रहे हैं। जैसे कि इसमें सियान कलर में आपको इसका एलॉय व्हील मिल रहा है और आप यहाँ पर देखेंगे तो इसमें सियान कलर का पीछे भी एलॉय व्हील मिल रहा है, बाकी सारी चीज़ें ब्लैक है। यहाँ पर आपको सियान कलर में ही इसका टैंक काउल मिल रहा है जिसमें एमटी की ब्रांडिंग है और MT fifteen इसमें रेड कलर के स्टिकर पर लिखा हुआ है। तो सियान कलर और ब्लैक और यहाँ पर रेड, इन सब का कॉम्बिनेशन इस Bike में अब आपको मिलने लगा है। तो यहाँ पर कोई भी बदलाव नहीं हुआ है। अगर आप पीछे देखेंगे तो बैक लाइट वही है, आप देख सकते हैं, बाकी इंडिकेटर, मडगार्ड सारी चीज़ें वही है। लेकिन जब आप यहाँ पर देखेंगे तो इसका जो स्विंग आर्म है इसको चेंज कर दिया गया है। पहले इसमें मेटल का आता था जो कि भारी था, लेकिन अब आपको इसमें लाइट वेट इसमें एल्युमिनियम का स्विंग आर्म मिलने लगा है। तो पहले से ये Bike इससे इसकी वजह से ज़्यादा बेटर हो चुकी है। और आप यहाँ पर देखेंगे येलो कलर की स्प्रिंग इसमें अब आपको मिलने लगी है। बाकी वही इंजन इसमें आपको मिलता है, engine cut off switch side stand वाली इसमें आपको मिल जाती है, छः गियर इसमें आपको मिल जाते हैं। और आप देखेंगे इधर से लेफ्ट साइड से तो कोई भी बदलाव इस Bike में बिल्कुल भी नहीं हुआ है मॉडल और डिज़ाइन में, सिर्फ upside down fork, swing arm और इसके मीटर में कुछ बदलाव हुआ है। मैं आपको दिखाना चाहूँगा, आप यहाँ पर देख लें। यहाँ पर सबसे पहले यहाँ से शुरुआत करेंगे, पहले आप यहाँ पर देख लें भाई, यहाँ पर गियर पोजीशन इंडिकेटर और यहाँ पर आपको ये ऐप और इसमें आपको जैसे कॉल और एसएमएस की सुविधा मिल जाएगी, ब्लूटूथ कनेक्टिविटी इसमें अब आपको मिल जाएगी। यहाँ पर आप देखेंगे तो यहाँ पर ये कॉल और एसएमएस की सुविधा मिल जाएगी। बाकी बीबीए टेक्नोलॉजी इसमें आपको मिल रही है और इसमें आपको यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हैं इसको trip one, trip B, mileage जान सकते हैं। और अगर आप चाहते हैं कि स्विच ऑन करने पर आपका नाम लिखा है तो आप वो भी लिख सकते हैं। इंजन किल की स्विच, सेल्फ स्विच, ये सारी चीज़ें मिल जाती हैं। High beam, low beam, pass indicator, horn यहाँ पर मिल जाता है। थोड़ा सा उल्टा सिस्टम है, ऊपर हॉर्न है, नीचे इंडिकेटर है, तो इस चीज़ को आपको ध्यान देना होगा। और यहाँ पर इसमें हैंडल लॉक मिल जाता है और वायरिंग को काफ़ी अच्छी तरीके से इसमें सिस्टम से दिया गया है, जिससे कहीं कोई प्रॉब्लम इस Bike में बिल्कुल भी ना आए। तो इतना इसके अंदर बदला हुआ है, इसका मीटर बदला है, इसका कलर बदला है, इसका स्विंग आर्म बदला है और इसका अगला सस्पेंशन बदला है और पीछे की स्प्रिंग येलो कलर में हो गई। बस इतना ही बदलाव इस Bike में हुआ है और इसकी प्राइस लगभग पंद्रह हज़ार रुपये बढ़ चुकी है। मगर आपको इसको प्राइस बताना चाहूँ, On Road Price Sultanpur Uttar Pradesh की, तो एक लाख सत्तासी हज़ार आठ सौ तिरानवे रुपये इसकी बिना एसेसरीज के On Road Price है। अगर आप एसेसरीज लगवाएंगे तो इससे ज़्यादा पैसे हो सकते हैं। माइलेज की मैं बात करूं, लगभग आपको माइलेज मिल जाएगी 45 से 50 की, क्योंकि इस Bike को मैं चला रहा हूं। और जो इंजन आप इसमें देख रहे हैं वही इंजन आपको वर्जन 4 वर्जन 3 में मिलेगा, जो कि मेरे पास Bike है और वही इंजन है। तो सेम माइलेज जो मुझे मिल रही है लगभग 45 से 50 की, वही माइलेज आपको इसमें मिल जाएगी। इसमें 155 सीसी का इंजन मिलता है, जिसमें आपको अट्ठारह दशमलव चार पी एस की पावर मिलती है दस हज़ार आर पी एम पर, और इसमें आपको चौदह दशमलव एक न्यूटन मीटर की टॉर्क मिलती है पचहत्तर सौ आर पी एम पर। आठ सौ दस एम एम सीट हाइट है, एक सौ चालीस एम एम का वाइड रेडियल टायर इसमें आपको मिल जाता है, जो कि अच्छी बात है। रेडियल टायर होने से आपकी Bike बिल्कुल भी वाइब्रेशन बिल्कुल भी नहीं करती है। और एक सौ दस एम एम का इसमें आपको आगे टायर मिल जाता है, जो कि कहाँ पर लिखा है, यहीं कहीं लिखा होगा भाई, इधर से नहीं दिख रहा है, मैं देख लेता हूँ और आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पर आप देखेंगे एक सौ दस एम एम का वाइड टायर इसमें आपको मिल जाता है। और बाकी लिक्विड कूल्ड टेक्नोलॉजी के साथ ये Bike आती है। और यहाँ पर मैं आपको दिखाना चाहूँगा, इसका रेडिएटर यहाँ पर रखा हुआ है, लगा हुआ है भाई, रखा नहीं हुआ है। और मैं इसको स्टार्ट करके इसके साउंड सुनाना चाहूँगा। ये है इसका साउंड और इसका सिटिंग पोजीशन, सारी चीज़ें आप जानते ही हैं, इसमें कोई नई बात नहीं है। बस Bike में कुछ नए अपडेट हुए हैं जो कि काम के अपडेट हुए हैं। बाकी इसमें दो सौ बयासी एम एम की आगे डिस्क ब्रेक मिल जाती है सिंगल चैनल एबीएस के साथ, पीछे दो सौ बीस एम एम की डिस्क ब्रेक मिल जाती है सिंगल चैनल एबीएस के साथ, इसमें आपको मिल जाती है। तो mt15 एक परफॉर्मेंस Bike है, एक बेटर इंजन क्वालिटी के साथ आती है, बेटर माइलेज देती है और बेटर पिकअप आपको दे देती है। एमटी का मतलब हुआ मास्टर ऑफ टॉर्क, इसमें आपको टॉर्क अच्छी मिल जाती है। तो ये Bike आपको कैसी लगी कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। वीडियो अगर आपको पसंद आई हो तो प्लीज़ आप इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और आप अपने इस चैनल को Rahul versus Mintu bike channel को सब्सक्राइब करें। उससे पहले मैं आपको सब्सक्राइब जरूर कर लें। मैं आपको कुछ चीज़ें बताना चाहूँगा। इतनी महंगी अगर आप Bike खरीदते हैं mt15 तो आप उस पर ये microfiber cloth का उपयोग जरूर करें, नहीं तो आपकी Bike में स्क्रैच आएंगे। और आप उस पर M2R plus premium polish ज़रूर लगाएं, जिससे आपकी Bike हमेशा चमकती रहे और उसकी क्वालिटी, उसका कलर, हर चीज़ें बनी रहे, उसकी वैल्यू और रीसेल वैल्यू बनी रहेगी, जिससे आपकी Bike चमकती रहेगी। तो हमारी इस वीडियो को देखने के लिए, हाँ, इस इन सब चीज़ों का डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप उसको मंगवा सकते हैं। तो हमारी इस वीडियो को देखने के लिए आपका दिल से धन्यवाद। आपका दिन शुभ रहे। धन्यवाद।